जी हाँ बच्चों, न्यूट्रिशन इन ह्यूमन बींग्स आज का टॉपिक होगा हमारा। ह्यूमन बींग्स में किस तरह से न्यूट्रिशन प्रोसेस होता है, क्या-क्या ऑर्गन हमारा है ना, कौन-कौन सा बॉडी पार्ट हमारा क्या करता है, डाइजेशन में हेल्प करता है। <clears throat> तो ये जो न्यूट्रिशन प्रोसेस ह्यूमन बींग्स में होती है, ये माउथ से स्टार्ट होता है, स्टमक में पहुंचता है, फिर स्मॉल इंटेस्टाइन, फिर लार्ज इंटेस्टाइन, और जो बच जाता है वो इजेशन हो जाता है हमारी बॉडी से, एनस के थ्रू बाहर आ जाता है। ठीक है, तो वो एक्सक्रीटिव सब्सटेंस हो जाता है। तो स्टेप हम लोग देखते हैं। सबसे पहले ह्यूमन बींग्स में न्यूट्रिशन है ना, हम जो खाना लेते हैं माउथ में, माउथ में टीथ होता है, टंग होता है, सलाइवरी ग्लैंड होती है, ये हेल्प करता है फूड को स्टमक तक तो पहुंचाता है ओएसोफेगस के थ्रू। स्टमक में कुछ एंजाइम्स होती है, है ना, पेप्सिन होती है, ये डाइजेशन प्रोटीन का करता है, एच सी एल होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ये एसिडिक मीडियम स्टमक में क्रिएट करता है, म्यूकस होती है, है ना, जो स्टमक के वाल को प्रोटेक्ट करता है, ये स्टमक में होती है। और फिर यहाँ से स्टमक से खाना स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है। स्मॉल इंटेस्टाइन में तीन पार्ट्स होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में तीन पार्ट्स है ना, ड्यूडेनम, जेजोनम एंड इलियम, तीन पार्ट होती है। और यहाँ पे फूड का डाइजेशन होता है। स्मॉल इंटेस्टाइन में पेनक्रियाटिक जूस हो गया, इंटेस्टाइनल जूस हो गया, बाइल जूस हो गया, ये सब अलग-अलग फंक्शन करता है। जो बाइल जूस आता है बाई लिवर से, वो डाइजेस्ट करता है फैट को। पेनक्रियास से पेनक्रियाटिक जूस आता है, ये डाइजेस्ट करता है प्रोटीन और फैट को। लास्ट में इंटेस्टाइनल जूस होती है जो प्रोटीन को कन्वर्ट करता है एमिनो एसिड में, कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में और फैट को फैटी एसिड एंड ग्लाइसरोल में। बाद में स्मॉल इंटेस्टाइन से लार्ज इंटेस्टाइन में फूड पहुंचता है, डाइजेस्टेड फूड, और वहाँ पे डाइजेस्टेड फूड <clears throat> जो बचा हुआ फूड है वो जाता है, उसके साथ वाटर मॉलिक्यूल्स होता है, ये लार्ज लार्ज इंटेस्टाइन के वाल के थ्रू ये वाटर एब्जॉर्ब हो जाता है। फिर जो है वो सेमी सॉलिड फॉर्म में क्या होती है, हमारे फिकल मैटर के फॉर्म में ये बॉडी से एक्सक्रीट होती है। ओके, तो लार्ज इंटेस्टाइन में डाइजेशन तो नहीं होती है, जो वाटर <clears throat> डाइजेस्टेड फूड के साथ होती है या फिर अनडाइजेस्टेड फूड के साथ होती है, वहाँ से वाटर को वो रीएब्जॉर्ब कर लेता है। स्मॉल इंटेस्टाइन में कंप्लीट डाइजेशन होती है। तो यहाँ पे स्टेप हम लोग देखेंगे, माउथ से स्टार्ट होती है, माउथ से स्टार्ट होती है। माउथ में एक्चुअली हमारा जो है तीन पार्ट्स है, तीन पार्ट्स तो नहीं कहेंगे, टिथ है, टंग है और सलाइवरी ग्लैंड है। तीनों का फंक्शन माउथ में होता है। क्या क्या है? टिथ, टंग और फिर सलाइवरी ग्लैंड। ये तीन पार्ट है, टीथ का फंक्शन और सलाइवरी ग्लैंड का फंक्शन और टंग का फंक्शन। टीथ क्या करता है, ये जो हम फूड अपने माउथ में लेते हैं उसको तोड़ता है, चूर्ण करता है छोटे पार्ट्स में। क्या करता है, च्यूइंग के लिए फूड को, बड़े फूड को च्यू करके स्मॉल फूड में कन्वर्ट करता है। तो यहाँ पे लार्ज फूड ये स्मॉल फूड में कन्वर्ट होता है। That means यहाँ पे फंक्शन क्या है टीथ का, च्यूइंग के लिए च्यू करता है, है ना। फूड जैसे ही डालेंगे बड़े फूड छोटे फूड में कन्वर्ट होगा, लार्ज स्मॉल में कन्वर्ट होगा। That means teeth का फंक्शन होगा च्यूइंग करना, बाइट करना, है ना, इस तरह से। उसके अलावा माउथ में टंग पार्ट होता है, टंग एक टंग होती है, ये क्या करता है, फूड को मिक्स करता है, दांत के पीछे, दोनों दांत के बीच, जबड़े के बीच में ले जाता है। और ये जो सलाइवरी ग्लैंड है हमारा थ्री पेयर, वो सलाइवरी ग्लैंड से ये क्या करता है, सोलोइंग में, सॉरी ये टंग सोलोइंग में फंक्शन करता है और जो फूड का टेस्ट होता है उसको हमें प्रोवाइड करता है। टेस्ट बड भी होती है टंग में, क्या करता है, फूड को मिक्स करता है, फूड के टेस्ट को हमारी, हमें क्या करता है, अनुभव कराता है और फिर सोलोइंग में, है ना। तो टंग है, दूसरा माउथ में टंग है, ये खाने को क्या करता है, मिक्स कराता है। दूसरा हमें टेस्ट प्रोवाइड करता है। तीसरा सोलोइंग में, निगलने में फूड को हेल्प करता है, है ना, सोलोइंग में हेल्प करता है, सोलोइंग फूड। इन चीज़ों में ये टंग हमारी क्या करता है, हेल्प करता है। तीसरा जो माउथ में पार्ट होता है सलाइवरी ग्लैंड का, ये सलाइवरी एमाइलेज रिलीज़ करता है। सलाइवरी ग्लैंड क्या करता है, यहाँ सलाइवरी, सलाइवा में सलाइवरी एमाइलेज होती है। ये सलाइवरी एमाइलेज क्या करता है, स्टार्च को, है ना, ये क्या करता है, स्टार्च को सिंपल शुगर में कन्वर्ट करता है। सलाइवरी एमाइलेज ये क्या करता है, स्टार्च को सिंपल शुगर में कन्वर्ट करता है। सलाइवरी एमाइलेज सलाइवरी ग्लैंड से, है ना, सेक्रेशन होता है। सलाइवरी ग्लैंड सलाइवा सेक्रेशन करता है, सलाइवा में सलाइवरी एमाइलेज होती है जो स्टार्च को सिंपल शुगर में कन्वर्ट करता है। ये तो हमारा माउथ पार्ट का काम हो गया। अब माउथ से हम लोग आगे बढ़ेंगे। माउथ से हम लोग कहाँ पे जाएंगे, स्टमक में जाएंगे, है ना।
माउथ से कहाँ पे पहुँचेंगे? स्टमक में, है ना। ये हमारा माउथ पार्ट था, ये स्टमक होगा। तो स्टमक में देखते हैं क्या-क्या एनवायरनमेंट रहता है। स्टमक में फंक्शन होता है पेप्सिन का, है ना। स्टमक <clears throat> के जो सेल्स होते हैं, वाल सेल्स होते हैं, पेप्सिन रिलीज़ करती है, एच सी एल का सेक्रेशन होता है, म्यूकस सेक्रेशन होता है। स्टमक में क्या क्या सेक्रेशन होती है? पेप्सिन। दूसरा यहाँ पे एच सी एल का सेक्रेशन होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। और तीसरा जो होता है म्यूकस, म्यूकस इस तरह से म्यूकस का क्या होता है? सेक्रेशन होता है। पेप्सिन एक्चुअली क्या करता है? प्रोटीन का डाइजेशन करता है। पीपी याद रखना, प्रोटीन का help in digestion of protein. Pepsin help in digestion of protein, ये प्रोटीन का डाइजेशन कराता है। एच सी एल का फंक्शन क्या होगा? फंक्शन ऑफ एच सी एल, ये स्टमक में एसिडिक मीडियम क्रिएट करता है, क्रिएट एसिडिक मीडियम। कहाँ पे ये एसिडिक मीडियम? स्टमक में ये एसिडिक मीडियम क्रिएट करता है एच सी एल। और म्यूकस क्या करता है? Intestinal inner lining of stomach, जो इनर लाइनिंग इनर वॉल होता है उसको प्रोटेक्ट करता है किससे? एच सी एल से, है ना। Protect the inner lining of the stomach. Mucus क्या करता है? प्रोटेक्ट करता है, protect the inner lining of stomach wall, inner lining of stomach wall, है ना। उसको क्या करता है? म्यूकस प्रोटेक्ट करता है, म्यूकस लेयर, है ना। तो इस तरह से होती है। स्टमक के बाद फूड कहाँ पहुँचता है? स्मॉल इंटेस्टाइन में। स्मॉल इंटेस्टाइन में तीन पार्ट्स होता है, तीन पार्ट्स को नहीं बताएंगे। जैसे ड्यूडेनम होता है, जेजुनम होता है, इलियम होता है। बस हम लोग यहाँ पे स्मॉल इंटेस्टाइन करके निकलेंगे।
ये स्मॉल इंटेस्टाइन होती है। ये स्मॉल इंटेस्टाइन में बाइल जूस है ना, उसके बाद पेनक्रियाटिक जूस और इंटेस्टाइनल जूस, तीन का फंक्शन होता है और <clears throat> food का डाइजेशन करता है, चाहे तो फैट हो, प्रोटीन हो या फिर अदर पार्ट हो, कार्बोहाइड्रेट हो, इसका डाइजेशन होता है। तो स्मॉल इंटेस्टाइन में इस तरह से लीवर बाइल का सेक्रेशन करता है, बाइल जूस का। तो पहला सेक्रेशन होती है बाइल जूस का, दूसरा सेक्रेशन होती है पेनक्रियाटिक जूस का, पेनक्रियाज से, और तीसरा जो होता है bile juice, pancreatic juice and intestinal juice. ये तीन तरह का जूस है ना स्मॉल इंटेस्टाइन में। बाइल जूस लीवर के थ्रू, पेनक्रियाज के थ्रू पेनक्रियाटिक जूस, और इंटेस्टाइन का जो वाल होता है वहाँ से सेक्रेशन होती है इंटेस्टाइनल जूस का। तीनों का अलग अलग फंक्शन होता है। बाइल जूस फैट का डाइजेशन करता है, digestion of fat, digestion of fat, इसका डाइजेशन कौन करता है? बाइल जूस। फैट का डाइजेशन बाइल जूस है ना। प्रोटीन एंड फैट का digestion pancreatic juice, digestion of protein and fat है ना। ये मत समझना कि जूस भी करता है, बाइल जूस भी फैट का डाइजेशन करता है और पेनक्रियाटिक जूस भी, यस, प्रोटीन और फैट दोनों को डाइजेस्ट करता है। लास्ट हमारा है इंटेस्टाइनल जूस। यहाँ पे प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और फैट तीनों का डाइजेशन होता है और इसका कन्वर्जन होता है इंटेस्टाइनल जूस के थ्रू। इस तरह से क्या होती है, है ना, प्रोटीन का कन्वर्जन एमिनो एसिड में, protein convert into amino acid, उसके बाद फैट, उसके बाद कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट किसमें? ग्लूकोज में कन्वर्ट होता है। कार्बोहाइड्रेट कन्वर्ट इनटू ग्लूकोज, उसके बाद फैट कहाँ पे? इस इंटेस्टाइनल जूस में। इंटेस्टाइनल जूस के थ्रू प्रोटीन एमिनो एसिड में कन्वर्ट होगा, कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज में, और fat fatty acid and glycerol में।
इस तरह से क्या होती है, <clears throat> ये सारा प्रोसेस स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। बाइल जूस, पेनक्रियाटिक जूस और इंटेस्टाइनल जूस, ये स्मॉल इंटेस्टाइन में सेक्रेशन होती है अलग-अलग ऑर्गन के थ्रू, और यहाँ पे फूड का फुल्ली डाइजेशन हो जाता है। इसके बाद स्मॉल इंटेस्टाइन से फूड कहाँ पे मूव करता है, लार्ज इंटेस्टाइन में, लार्ज इंटेस्टाइन में। और लार्ज इंटेस्टाइन में सिंपल फंक्शन क्या होता है, एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर होता है। एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर यहाँ पे होता है। इस तरह से फाइनल प्रोसेस होती है। फर्स्ट माउथ में हम फूड डालते हैं। माउथ में टीथ पार्ट है, बड़े फूड को छोटे फूड में कन्वर्ट करता है, जिसको च्यूइंग प्रोसेस बोलते हैं। दूसरा हमारा माउथ में टंग है, ये फूड को मिक्स करता है, टेस्ट करता है और स्वॉलोइंग फूड करता है, ओइसोफेगस की तरफ पुश करता है। अब ये फूड इस तरह से माउथ में मूव करता है आगे की तरफ। इस पॉइंट को क्या बोलते हैं, ओइसोफेगस। ओइसोफेगस। अब फूड यहाँ पे इस तरह से मूव करता है, स्टमक में पहुँचता है, है ना। ओइसोफेगस में कोई भी डाइजेशन नहीं होती है। माउथ में सलाइवरी, सलाइवा के थ्रू कुछ डाइजेशन होती है। सलाइवरी ग्लैंड है, ये सलाइवरी एमाइलेज सेक्रेशन करता है, है ना। स्टार्च को सिंपल शुगर में कन्वर्ट करता है, डाइजेशन नहीं बल्कि स्टार्च को सिंपल शुगर में कन्वर्ट करता है। ओके, ये कहाँ पे होता है, माउथ में। स्टमक में उसके बाद खाना पहुँचता है, है ना। ये स्टमक है। पेप्सिन, एच सी एल और म्यूकस, ये एस है, है ना। इसका सेक्रेशन यहाँ पे होता है। पेप्सिन का फंक्शन होता है help in digestion of protein, PP करेगा। H C L create acidic medium stomach में, और फिर mucus protect the inner lining of stomach. Stomach में एच सी एल की वजह से क्या होती है, फूड एसिडिक हो जाता है। एसिड अगर हमारे शरीर पे जाएगा तो क्या करेगा, उसको डाइजेस्ट कर देता है, that means lysis कर देता है, स्किन गला देता है, तो फूड भी हमारा गल जाएगा इसके थ्रू, है ना। दूसरा स्मॉल इंटेस्टाइन है, यहाँ पे बाइल जूस फूड को डाइजेस्ट करेगा, पेनक्रियाटिक जूस फूड को डाइजेस्ट करेगा, इंटेस्टाइनल जूस, है ना। अलग अलग तरह का फूड हम ले सकते हैं, फैट ले सकते हैं, कार्बोहाइड्रेट ले सकते हैं, प्रोटीन ले सकते हैं। ये जो है स्मॉल इंटेस्टाइन में इंटेस्टाइनल जूस के थ्रू ये तीनों का कन्वर्जन होगा। कन्वर्जन प्रोसेस याद रखना, क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, प्रोटीन का किस में कन्वर्ट करता है, इस स्मॉल इंटेस्टाइनल जूस जो होता है, इंटेस्टाइनल जूस जो होता है प्रोटीन को किस में कन्वर्ट करता है, तो याद रखना एमिनो एसिड में। कार्बोहाइड्रेट को किस में कन्वर्ट करता है, ग्लूकोज में। फैट को फैटी एसिड एंड ग्लाइसरोल में, ये चीज़ याद रखना। इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, ये सिंपल क्या करता है, डाइजेशन नहीं होती यहाँ पे।
जो इधर से आया है फूड के साथ, डाइजेस्टेड फूड के साथ पानी बहुत ज़्यादा होता है, लिक्विड फॉर्म में होता है, तो उस लिक्विड को, वाटर को एब्जॉर्ब कर लेता है। फिर जो है सेमी सेमी सॉलिड फॉर्म में एक्सक्रीटिव सब्सटेंस हमारी बॉडी से बाहर आ जाता है, है ना। तो ये स्टमक से आगे इस तरह से स्मॉल इंटेस्टाइन होता है और फिर इस तरह से लार्ज इंटेस्टाइन इधर होता है, इस तरह से, ठीक है। तो कम्प्लीटली फूड का डाइजेशन कहाँ पे होता है? स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। स्टमक में ये तीनों का फंक्शन याद रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अलीगढ़, जामिया सबके लिए, नवोदय वगैरह जितने भी एग्ज़ाम होती है। पेप्सिन, एच सी एल और म्यूकस। पेप्सिन का फंक्शन क्या होता है ये याद रखना है, प्रोटीन का डाइजेशन करता है, help in digestion of protein. H C L क्या करता है? क्रिएट करता है स्टमक में एसिडिक मीडियम और mucus inner lining of stomach wall उसको क्या करता है? प्रोटेक्ट करता है। नहीं तो ये जो एच सी एल है ना, ये inner lining of stomach wall उसको डाइजेस्ट कर सकता है, तो ये म्यूकस उसको क्या करता है? डाइजेस्ट होने से बचाता है। उसके बाद है स्मॉल इंटेस्टाइन, बाइल जूस का फंक्शन फैट को डाइजेस्ट करता है, पेनक्रियाटिक जूस का फंक्शन प्रोटीन फैट को डाइजेस्ट करता है, इंटेस्टाइनल जूस का याद रखेंगे प्रोटीन को एमिनो एसिड में कन्वर्ट करता है, कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में और फैट को फैटी एसिड एंड ग्लाइसरोल में, ये चीज़ करता है लार्ज <coughs> इंटेस्टाइन, इस तरह से काम करता है। Okay, thank you.